Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम देखने वाले हैं कि घर में हम परफेक्ट whipping cream कैसे बनाएं जिससे हमारा cake जो है अच्छे से शेप होल्ड कर पाए और हम cake को डेकोरेट कर पाए। तो उसके लिए हम स्टार्ट करेंगे। एक बाउल को हमें 30 मिनट तक फ्रीज़ में रखना है, डीप फ्रीज़र में रखना है ताकि वो ठंडा हो जाए और उसमें अगर बर्फ़ के कुछ टुकड़े गिर जाए तो उसे आप टिश्यू पेपर से अच्छी तरीके से पोंछ लें ताकि उसमें बिल्कुल पानी ना रहे। फिर उसके बाद आप जो क्रीम का इस्तेमाल करने वाले हैं उसमें देखें कि उसमें स्वीटनेस है या आपको चीनी अलग से डालनी पड़ेगी। तो यहाँ मैं स्टार विप का इस्तेमाल कर रही हूँ जिसमें ऑलरेडी चीनी होती है अवेलेबल, आपको अलग से डालने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। और ये एक सौ अस्सी रुपये में वन के जी का पैक आपको इजीली लोकल मार्केट में अवेलेबल होता है। उसके अलावा अमूल के भी बहुत सारे ब्रांड हैं। तो यहाँ पे जो मशीन का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ उसे मैं हाई स्पीड पे रख के ही विप करने वाली हूँ। बहुत लोग कहते हैं कि लो से हाई कीजिए, लेकिन अगर आप हाई स्पीड पे करते हैं तो विद इन अ थ्री मिनट्स आपकी whipping cream अच्छी तरीके से तैयार हो जाएगी। तो दो मिनट तक आपको इसे इसी हाई स्पीड पे कंटिन्यूसली घुमाना है। एक बार आप दो मिनट तक कंटिन्यूसली इसे विप करेंगे, उसके बाद अगर मान लीजिए कि आपके जो भी क्रीम है जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें अगर चीनी नहीं है, मीठा नहीं है, तो आप उसे अलग से पीस के वहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और जो एसेंस, मतलब जिस तरीके का आप cake बनाना चाहते हैं उससे रिलेटेड एसेंस भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए टू मिनट के बाद ये अच्छे से सॉफ्ट पिक पे पहुंच चुकी है। तो यहाँ पे आप शक्कर मतलब चीनी, पीसी हुई चीनी और whipping cream सॉरी एसेंस यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसे और अच्छे से चर्न कर लीजिए और विद इन वन मिनट आप देखेंगे कि हमारी परफेक्टली whipped cream जो है वो रेडी हो चुकी है। ध्यान रखें अपनी जो मशीन है उसकी स्पीड को हाई ही रखें। उसके बाद आप देख सकते हैं इतना ग्लॉसी और फ्लफ़ी हमारा whipping cream तैयार है। अब यहाँ पे क्या करना है, अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं। अगर आप इसे तुरंत इस्तेमाल करना चाहते हैं तो, तो भी इसे टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए फ्रीज़ में रख दें, डीप फ्रीज़र में बिल्कुल ना रखें। तो चलिए मैं स्पैचुला की हेल्प से आपको दिखा दूँ। यहाँ पे ये देखिए हमारी whipping cream कितने अच्छी तरीके से मतलब शेप पकड़ रही है और मैं इसे उल्टा करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए whipping cream बहुत अच्छी तरीके से हमारी सेट हुई है। तो अब इसे हम टेन मिनट्स के लिए फ्रीज़ में रखेंगे और उसके बाद इस्तेमाल करेंगे। डीप फ्रीज़र के पार्ट में बिल्कुल ना रखें, नहीं तो इसमें आइस क्रिस्टल हो जाएगी। या अगर आप इसे दो दिन के बाद इस्तेमाल करने वाले हैं तो आप इसे इस तरीके से किसी भी क्लीन फॉइल से ऐसे रैप कर दें और फिर इसे रखें और विद इन अ टू डेज़ आप इसका इस्तेमाल कर लें, वो उतनी ही फ्रेश रहेगी। तो फिर इसके बाद चलिए मैं आपको cake डेकोरेट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, मुझे लगता है ये रेसिपी आपको बहुत हेल्पफुल रही है। तो ये कितनी इन्फॉर्मेटिव रही मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तब तक के लिए बाय।